बजट, ठीक है, तो क्लियर करेंगे, इसकी विशेषताएं जानेंगे। तो बजट क्या होता है उसको देखते हैं। बजट हम अपने घर का देख सकते हैं, किसी राज्य का देख सकते हैं, किसी मोहल्ले का देख सकते हैं, किसी शहर का देख सकते हैं, किसी गांव का देख सकते हैं, किसी राज्य का देख सकते हैं, किसी देश का देख सकते हैं, किसी महाद्वीप का देख सकते हैं और किसी ग्रह का देख सकते हैं। बजट बजट होता है, समझ रहे ना क्या होता है, क्लियर करते हैं। किसी भी सरकार के, किसी भी सरकार के आने वाले साल के आय और व्यय का ब्यौरा को ही हम व्यय कह देते हैं, या फिर हम ऐसे कह सकते हैं हम अपने परिवार की आने वाले साल की, यानी कि आने वाले साल कह सकते हैं, समय कह सकते हैं, दिन कह सकते हैं, महीना कह सकते हैं, सप्ताह कह सकते हैं, साल कह सकते हैं, इस तरह से। तो मैं बता दूं कि मुझे सैलरी मिलती है महीने पे, तो मैं हर महीने की आ, क्या बनाता हूँ, एक बजट तैयार करता हूँ, हर साल का एक बजट तैयार करता हूँ कि हम अपने लड़के की इतने रुपए की ये फीस दे देंगे एक साल की, बिटिया की <coughs> शादी करनी है उसके लिए भी कुछ रुपया हमको बचत करना है, <coughs> हमारे अब्बा जो हैं यानी कि हमारे पापा जो हैं वो बीमार हैं, उनके लिए भी थोड़ा बहुत पैसा वैसा बचा के रखना है, कब कहाँ कैसी ज़रूरत पड़ जाए। हमारा एक बीवी है, उसके पेट में अभी प्रोसेस चल रहा है, तो बीवी की भी डिलीवरी वगैरह करानी है, तो उसके लिए भी थोड़ा सा पैसा ऐसा जमा करके रखना है, उसके लिए भी थोड़ी सी योजना बनानी है। तो हो सकता है कभी भी ये लॉन्च हो सकता है, कभी भी प्रक्रिया चालू हो सकती है, <coughs> तो उसके लिए क्या है, हमें थोड़ा सा बजट वगैरह बना के रखना है। तो मैं फिर से बोल दूँ, मैंने क्या कर दिया, अपने लड़के की पूरी साल की फीस निकाल दी, अपनी बेटिया के लिए थोड़ा सा पैसा निकाल दिया, अपने पापा जी के लिए जो बूढ़े बाड़े हैं उनके लिए भी थोड़ा सा पैसा निकाल दिया। ये तो हो गया <coughs> साल का या फिर आपका। अब देखते हैं महीने का, थोड़ा आय व्यय के देखते हैं। और हम थोड़ा सा हिसाब लगाते हैं, यार हमारे पास महीने पे आता है बीस हज़ार रुपये, ये <clears throat> पाँच हज़ार रुपये का लड़के की फ़ीस, बिटिया की फ़ीस और पापा की दवाई का हो गया, और <coughs> उसमें से सौ पाँच सौ रुपये बचे तो लौंडे को जेब खर्च दे देना, और पबजी वबजी खेलता है तो उसके लिए इसी में से रिचार्ज करवा देना उसका, ठीक है। पाँच हज़ार रुपये ये निकाल दो, इससे थोड़ा राशन आ जाएगा, गेहूँ चावल घी दही इस तरह से। सौ दो सौ रुपये ये थोड़ा सा रख दो, कभी पूजा पाठ करते हैं थोड़ा यार अगरबत्ती वगैरह आती रहती है, इस तरह से ये पाँच हज़ार रुपये ये राशन का सब कुछ आ जाएगा। इसमें लड़के की फ़ीस और इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें। दस बचा, दस में से क्या कर दिया, पाँच हमने थोड़ा सा अपने अकाउंट में डाल दिया सेविंग एविंग के लिए, और पाँच में से मैंने बताया था कि बिटिया टिया की शादी हो सकती है या फिर वो इस तरह से। तो हमने महीने का बनाया, दिन का बनाया और साल का क्या कर लिया, एक ब्यौरा तैयार कर लिया। इसी तरह से सरकार करती है। सरकार क्या करती है, सरकार पूछती है भाई साहब कितना आएगा और हमें कितना खर्च करना है, कौन से विभाग को कितना खर्च करना है, कौन से विभाग में स्थिति खराब है, कौन से विभाग की स्थिति सही है, कौन से विभाग से कितना पैसा आएगा, कौन से विभाग को कितना पैसा देना है, इसी को ही हम बजट कह सकते हैं। तो आइए समझते हैं, क्लियर करते हैं। तो किसी भी सरकार के आने वाले साल के आय यानी कि पैसा आने का और व्यय का ब्यौरा को ही हम बजट कह देते हैं। बजट शब्द का प्रयोग संविधान में नहीं दिया गया है, बल्कि अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण कहा गया है। अगर पूछा जाता है कि संविधान के किस अनुच्छेद में बजट का, बजट शब्द का इस्तेमाल किया गया है, तो हम कहेंगे कि भाई साहब किसी भी संविधान के किसी भी अनुच्छेद में बजट शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि बजट शब्द की जगह पर अनुच्छेद 112 में लिखा गया है कि वार्षिक वित्तीय विवरण, वित्तीय मतलब कितना आया और कितना गया, वही वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है। तो इस अनुच्छेद ने वो सॉरी इस तरह से अनुच्छेद 112 के तहत हर वित्त वर्ष के लिए या हर साल के लिए, जो कि 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक के बीच का होता है, इकतीस, वो सॉरी, एक अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक का होता है, केंद्र सरकार की अनुमानित प्राप्तियां और व्ययों का विवरण संसद के सामने रखना जरूरी होता है। मैं फिर से बोल दूं, अनुच्छेद 112 में ये प्रावधान किया गया है कि सरकार जो होती है, केंद्र सरकार जो होती है, वह वार्षिक वित्तीय विवरण को क्या करे, संसद के पटल पर रखवाए। वहां पर क्या होगा उस बात वार्षिक वित्तीय विवरण में अनुमानित प्राप्तियां, यानी कि अनुमानित का मतलब होता है प्राप्तियां जो होती हैं वो अनुमानित होती हैं। हमने हमारा ये नहीं कि हमारी सैलरी जो है महीने पे हमें 20,000 मिलती है तो वो फिक्स है, अनुमानित होता है। अनुमान का मतलब सरकार अनुमान लगाती है कि उस विभाग से इतने रुपए आने की संभावना है, इतना टैक्स आने की संभावना है, क्योंकि आपको पता है बहुत सारे ऐसे हरामखोर होते हैं जो क्या कर लेते हैं, टैक्स की चोरी कर लेते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें होती जाती हैं, तो सरकार अनुमान लगा लेती है। लेकिन कभी क्या है, कोई सूखा पड़ जाए, आंधी आ जाए, बाढ़ आ जाए या फिर कोई आतंकवादी घटना हो जाए, उससे क्या रहती है, कभी-कभी उतना पैसा ना आ पाए या फिर कोई विदेशी आक्रमण, आक्रमणकारी या फिर पाकिस्तान या फिर चीन से कोई छोटा मोटा झड़प हो जाए, तो उसमें क्या है, हम अपनी जो आर्थिक गतिविधियां उनको पूर्ण रूप से जारी न रख पाए, उससे क्या है, पैसा हो सकता ना आए। तो यहाँ पे क्या रहता है, अनुमान लगाया जाता है। अनुमान की प्राप्तियां होती हैं कि इस विभाग से 200 रुपये आने का अनुमान लगाया है, इस विभाग से 50 रुपये आने का अनुमान लगाया है। तो फिर से बोल दूं, केंद्र सरकार की अनुमानित प्राप्तियों तथा व्ययों का यानी कि खर्चों का विवरण, विवरण संसद के सामने रखना जरूरी होता है हर वित्तीय वर्ष के लिए। और ये अनुमानित होता है, ये फिक्स नहीं होता कि 2000 करोड़ हैं तो 2000 करोड़ वहाँ से आ ही जाएंगे, समझ रहा ना। और किसी भी विभाग के लिए, मान लीजिए कृषि के लिए 4000 करोड़ आवंटित किए हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि 4000 करोड़ रुपए खर्च हो ही जाएंगे, हो सकता है 4 से 5 हो जाएं, क्योंकि ये तो है नहीं 4 से 4.5 हो जाएं, हो सकता है 4 से तीन, तीन लाख, वो, तीन हज़ार, नौ सौ हज़ार हो जाए या साढ़े तीन हज़ार करोड़ रुपए खर्च हो पाए, ये होता है। यहाँ अनुमानित होता है, कोई लिखित में नहीं होता कि भाई साहब ये लीजिए तीन कर, तीन हज़ार करोड़ का चेक आ चुका है भाई साहब 2019 के बजट के लिए, ये भाई साहब देखिए उस वाले उद्योग का पाँच हज़ार करोड़ का चेक आ चुका है, ठीक है, चेक हमने यहाँ पर रख दिया, इसको हमें जाकर बनाना है, यानी कि हमें पैसा निकालना है। ऐसा नहीं, अनुमान लगाया है कि इस विभाग से इतना पैसा आ सकता है, इस विभाग से इतना पैसा आ सकता है, इस तरह से। फिर से बोल दूं तो मैंने क्या बताया, बजट शब्द का प्रयोग संविधान में नहीं किया गया, बल्कि अनुच्छेद 112 में इसको वार्षिक वित्तीय विवरण कहा गया है। तो इस तरह से ये बात तय हो जाती है कि अनुच्छेद 112 के तहत हर वित्तीय वर्ष के लिए केंद्र सरकार की अनुमानित अनुमानित प्राप्तियां और व्ययों का विवरण संसद के सामने रखना जरूरी होता है। इस बात वार्षिक वित्तीय विवरण में आने वाले साल में सरकार कितना खर्च करेगी और करों के माध्यम से कितनी आय प्राप्त करेगी, इसके बारे में जानकारी होती है। मैं फिर से बोल दूं कि जो वार्षिक वित्तीय विवरण होता है, जो भी सरकार, जो भी मान लीजिए, कोई भी मान लीजिए सरकार है, सरकार कोई भी मान लीजिए ये वार्षिक वित्तीय विवरण है, इसमें क्या है, एक मान लीजिए दस्तावेज है, दस्तावेज में लिखा होता है कि साल भर में सरकार कितना खर्च करेगी और करों के माध्यम से सरकार कितना प्राप्त करेगी, यानी खर्च करेगी और करों के माध्यम से या फिर किसी अन्य माध्यम से सरकार कितना रुपया प्राप्त करेगी, इसके बारे में ही इस वार्षिक वित्तीय विवरण में ही क्या होता है, लिखा हुआ होता है, इसको ही हम बजट कह देते हैं। समझ में आ गया, समझ में आ गया ना। तो मैंने क्या बताया कि बजट आने वाले, यानी कि बजट जो होता है आगामी वर्ष के लिए, यानी कि मान लीजिए 2019-20 का बजट बन रहा है तो आज बनवाया है, मान लीजिए 2019-20 में बजट बन गया, तो आने वाले समय के लिए होता है। इसलिए जो बजट होता है वह अनुमानित आय व्यय का ब्यौरा होता है। ये खास बात है कि अनुमान लगाया गया है कि 2019-20 में अगर बजट तैयार हुआ है तो उसको अनुमानित माना गया है, ये नहीं कि उन 2019-20 का जो बजट तैयार कर दिया, मतलब इक्कीस, बीस और 21 का जो बजट जो है वो तैयार कर दिया तो उसमें हमें इतने रुपए हमारी जेब में हैं, उसमें से हम किसको चाहिए, कृषि वाले के लिए चाहिए, हमने जेब से निकाल के तुरंत 2000 करोड़ दे दिए। नहीं, कृषि के लिए अनुमानित कर दिया है, कृषि के लिए तो भाई साहब हमने हिसाब लगाया कि वहाँ से इतना आएगा, तब जब आएगा तब हम उसको दे देंगे। समझ में आ गया? तो ये होता है अनुमानित। चलिए नेक्स्ट समझते हैं बजट के बारे में, थोड़ी सी और जानकारी देख लेते हैं। बजट जो है अनुच्छेद 112 में दिया गया बजट के बारे में, जिसको हमने क्या बताया था, वार्षिक वित्तीय विवरण, ठीक है। तो अनु, बजट अनुच्छेद 112 में दिया गया है। केंद्रीय बजट के बारे में यहाँ पर चर्चा की गई। इसी तरह राज्यों के लिए भी ये बजट होता है, ठीक है। यहाँ पर सबसे जरूरी अगर बात करें तो बजट का संविधान में कोई भी, बजट शब्द का संविधान में कोई भी इस्तेमाल नहीं हुआ है। फिर से बोल दूं, बजट शब्द का संविधान में कोई भी जिक्र नहीं हुआ है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यह एक सीमित अवधि के लिए होता है, यानी कि एक साल के लिए होता है। बजट को स्वीकृत करने के लिए सार्वजनिक निकाय की जरूरत होती है। ये नहीं कि बजट की जो तैयारी है वो मोदी जी जाकर करेंगे, उनके वित्त मंत्री जो हैं अरुण जेटली जी जो करेंगे, या फिर नई जो वित्त मंत्री जी हैं वो करेंगे, इस तरह से नहीं। वो एक सार्वजनिक निकाय होते हैं, यानी कि जो भी उपक्रम होते हैं वो करेंगे। बजट प्रस्तुत करने के लिए, यानी बजट प्रस्तुत करने के पिचहत्तर दिन के अंदर उसको पारित करवाना अनिवार्य होता है। यानी कि बजट मान लीजिए आज जो है पाँच तारीख है, तो आज से पिचहत्तर दिन के अंदर इस बजट को पारित करवाना अनिवार्य होगा, नहीं तो जो सरकार है वो समाप्त एक तरह से मान ली जाएगी। क्योंकि भाई साहब सरकार क्या है, जब तक बहुमत में है तब तक अपने कार्य करवा सकती है। तो अगर सरकार अपने कार्य नहीं करवा पा रही है तो इसका मतलब है सरकार के पिछवाड़े में लात मारो और उधर दूर गिरा दो और नई सरकार को आने दो जो एकदम धमाधम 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 एकदम काम करे। तो अगर आप बजट ही अपना ही काम नहीं करवा पा रहे तो भाई साहब आप क्या दूसरों को काम करवाएंगे। तो भाई साहब दूसरों को मौका देना, समझना बात को। तो मैं फिर से बोल दूं, बजट प्रस्तुत करने के यहाँ बजट जब पेश करते हैं तो उसके पिचहत्तर दिन के अंदर उसको पारित करवाना होता है। चलिए बजट में होता क्या क्या है। मान लीजिए ये बजट है, या मैं मान लीजिए ये हमारी जो वित्त मंत्री जी जो हैं ये पकड़े हुए हैं, ये बजट जो है इसमें होता क्या क्या है। तो बजट में कुछ सरकारी नीतियों के बारे में जानकारी दी जाती है, जिसमें आपका कितना उत्पादन हो रहा है, उत्पादन मतलब कितना पैसा का मतलब कितना उत्पादन होगा, कितना उपभोग यानी कि कितना लोग उपभोग करेंगे यानी कि कितना खर्च करेंगे, आयात निर्यात के बारे में दिया गया होता है, क्योंकि भैया आयात निर्यात के बारे में इसलिए दिया होता है कितना जाएगा कितना आएगा, उससे कितना पैसा कमाएगा भारत, ये समझना। राष्ट्रीयकरण के बारे में दिया गया होता है, क्रय विक्रय के बारे में दिया होता है, क्रय विक्रय समझना ना, खरीदना और बेचने के बारे में दिया गया होता है, वाणिज्य के बारे में दिया गया होता है, उद्योगों के बारे में चर्चा की गई होती है, आयकर के बारे में यानी कि इनकम टैक्स के बारे में चर्चा की गई होती है, कराधन के बारे में बात की गई होती है, कराधन का मतलब कर लगाना यानी टैक्स लगाना, इसके बारे में दिया गया होता है, समझना ना। तो बजट में कुछ बातें भी साफ हो जाती हैं कि पिछली नीति यानी कि पिछले साल की जो नीति थी वह किस प्रकार से काम कर पाई, और अब राजकोष की जो स्थिति है यानी कि सरकार की जो पैसे की स्थिति है उसकी स्थिति क्या है, अब सरकार का अगले साल का कार्यक्रम क्या होगा। मैं फिर से बोल दूं कि जो बजट होता है उससे एक बात साफ हो जाती है कि सरकार जो आय और व्यय का विवरण होता है उसमें ये बात साफ हो जाती है कि पिछली नीति का जो काम है वो किस प्रकार का रहा, एंड इस साल का जो नीति है वो आने वाले समय के लिए जो बनाई जा रही है वो किस प्रकार की होगी, अगला कार्यक्रम क्या होगा, और सरकार का जो राजकोष है या क्या सरकार का जो पैसा है, सरकार का जो फंड है या सरकार का जो बैंक है जहाँ पर वो सारा पैसा रखती है उसकी स्थिति क्या है।